भारत चीन लद्दाख बॉर्डर पर हॉट स्प्रिंग नामक स्थान में 21 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में हुई मुठभेड़ के दौरान शहीद हुए 10 सीआरपीएफ के जवानों की याद में आज शिमला में पुलिस ने स्मृति दिवस मनाया। इस दौरान बीते एक वर्ष में शहीद हुए देश के तीन सौ सतहत्तर पुलिस जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इन शहीदों में प्रदेश के चार जवान भी शामिल हैं। कार्यक्रम में राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर मुख्य रूप से उपस्थित रहे। राज्यपाल ने कहा कि देश की आंतरिक सुरक्षा में पुलिस जवान अहम भूमिका निभा रहे हैं और इन्हीं की बदौलत आज देश सुरक्षित जीवन व्यतीत कर रहा है।
आज हमारी जो हिफाजत कर रहे हैं, हमारा संरक्षण जो कर रहे हैं, हमको लगता है कि हम जाते हैं, घूमते हैं हमारे, परंतु इसमें हम ऐसे पुलिसकर्मी बोलें कि उनका बहुत उनकी सहायता होती है। वो अपने इर्द गिर्द होते हैं, हमको पता भी नहीं होता, परंतु उनके कारण ही हम सुरक्षित रूप से इधर उधर घूम सकते हैं, आराम से काम कर सकते हैं। तो ऐसे सभी को कृतज्ञता व्यक्त करने के लिए मैं आज यहाँ आया हूँ।
इस मौके पर पुलिस महानिदेशक संजय कुंडू ने कहा कि पहली बार उन्नीस सौ उनसठ में भारत चीन सीमा पर लद्दाख में पुलिस जवानों ने चीनी सैनिकों के साथ लोहा लिया था और घुसपैठ के दौरान 10 पुलिस जवान शहीद हुए थे। उन्होंने कहा कि इन्हीं पुलिस जवानों की शहादत को श्रद्धांजलि देने और उनके बलिदान को याद करने के लिए पुलिस स्मृति दिवस मनाया गया।
पुलिस स्मृति दिवस जो है ये 10 हमारे सीआरपीएफ के जवान थे जो 21 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को शहीद हुए थे। वो पेट्रोलिंग पे जा रहे थे अपने इंडिया के क्षेत्र में और उनको चाइनीज़ आर्मी के कुछ बड़ी फौज ने उनको घात लगा के, एम्बुश लगा के वो शहीद हुए और उनकी याद में यही दिन पूरे देश में पुलिस स्मृति दिवस या पुलिस कमेमोरेशन डे मनाया जाता है। हर साल क्योंकि भारत बहुत बड़ा देश है, इसमें आंतरिक सुरक्षा की भी चुनौतियाँ होती है, क्राइम की भी चुनौतियाँ होती है, लॉ एंड ऑर्डर की भी चुनौतियाँ होती है। इस दौरान काफ़ी हमारे साथी अपने जान खो बैठते हैं कर्तव्य के में, जिसको हम बोलते हैं लाइन ऑफ ड्यूटी। उन फॉलन हीरोज़ ये जो हमारे शहीद हैं, उनको हम आज दिन याद करते हैं और पूरे देश भर में ये प्रोग्राम होता है।
इस बीच प्रदेश के अन्य जिलों में भी पुलिस स्मृति दिवस मनाया गया और पुलिस बलों के अलावा अर्धसैनिक पुलिस संगठनों की शहादत को श्रद्धांजलि दी गई।